नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Prince Education Point पर। तो साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो साथियों, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ, यानी कि Indian Coast Gaurd की वैकेंसी लेके आया हूँ। और मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, यानी कि आपने सभी चैनल्स पे ये बात देखी होगी कि इंडियन Indian Coast Gaurd की वैकेंसी आ गई, ट्वेल्थ पास मांगा, ये सब। इसके साथ में एक आपको मैं एक ऐसी अच्छी जानकारी देने वाला हूँ जो आप सभी मतलब जान के खुश हो जाएंगे। ठीक है साथियों, आपको मतलब मैं सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या रहने वाली है, यानी कि एज लिमिट क्या क्या मांगी है, और आपके देखिए सारी यानी कि फिजिकल इन्फॉर्मेशन क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को यानी कि पूरा सिलेक्शन प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ ही आपको सिलेबस क्या रहने वाला है, सो आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो प्लीज़ आप वीडियो के साथ एंड तक बनी रहिएगा। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप Indian Coast Gaurd के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, ताकि मैं आपको जब भी वीडियो लाऊँ तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देरी के। तो भैया सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, Indian Coast Gaurd की देखिए नाविक जीडी डीबी और आपकी देखिए इसमें जनरल ड्यूटी, यानी कि इसमें देख सकते हैं आप जनरल ड्यूटी, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच और आपका यांत्रिक, इसमें तीन पोस्ट के लिए अप्लाई किया जाना है इस बार। ठीक है भैया, आगे बात कर लेते हैं। देखिएगा आपकी यानी कि इसमें यानी कि कब से अप्लाई कर सकते हैं आप, इसके बारे में बात करूँ तो देखिए पाँच जनवरी यानी कि फाइव जनवरी से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप फाइव जनवरी से अप्लाई कर सकते हैं आप, five January two thousand twenty one से, और इसकी उन्नीस तारीख लास्ट डेट है, उन्नीस जनवरी, यानी कि नाइनटीन जनवरी तक आप अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि पाँच यानी कि आपको पंद्रह दिन के आसपास मिलने वाले हैं, पंद्रह दिन के एवरेज आपको मिलने वाले हैं, जिसमें आके आपको अप्लाई करना, आराम से आप अप्लाई कर देंगे। ठीक है भाई, इतना तो श्योर है कि ज़्यादा परेशानी नहीं होने वाली, आसा, आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं, देखिए इसमें यानी कि एलिजिबिलिटी कुछ कंडीशंस हैं, आपको इनको फॉलो करना होगा। तो देख सकते हैं आप कंडीशंस में आप देख सकते हैं online application are invited female and condition, यानी इसमें रखा गया है कि आपके लिए अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो देखिएगा आप देख सकते हैं और post of general duty domestic branch and coast Indian Coast Guard and arm forces of union, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे पढ़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं, देखिए मेन पॉइंट पे आते हैं, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशंस के बारे में जान लेते हैं थोड़ा। तो देखिएगा मैं एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करूँ तो देखिए अगर ना इसमें तीन तरह की पोस्ट बताई गई हैं, जैसा कि आप सभी को पता है, यानी कि क्या नाविक जीडी, यानी कि नाविक जीडी की पोस्ट निकाली गई है, जिसमें कि आपका दिखा यहाँ पे दिखा हुआ है टेन प्लस टू, यहाँ पे आप देख सकते हैं ten plus two with math and physics from and education, यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी बोर्ड से की हो आपने, आपको यानी कि मैथ और फिजिक्स होना जरूरी है ट्वेल्थ क्लास में। ठीक है भाई, बायोलॉजी वाला कैंडिडेट इसमें नहीं चलेगा। आगे बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। सेकंड है आपका डो, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच, ठीक है, जिसमें कि आपका टेंथ क्लास मांगा है, टेंथ पास एजुकेशन रिकॉग्नाइज किसी भी बोर्ड से आप इस हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए।
तीसरी जो पोस्ट है आपके लिखी गई है यांत्रिक की, इसमें टेंथ पास भी मांगा है फ्रॉम इन एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड और आपके देख सकते हैं इसमें आपके साथ में एक, एक चीज़ और मांगा है, diploma in electrical mechanical and electronics telecommunication radio power. आप किसी के साथ भी अपना डिप्लोमा होना जरूरी है। अगर आपने टेंथ और डिप्लोमा कर रखा था वो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है भाइयों, तीन कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तीन पोस्ट के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे। आ, आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा आप सबसे आगे बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो देखिएगा जिस भी कैंडिडेट की 18 टू 22 एज है, यानी कि 18 टू 22 एज है, वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। अब देख सकते हैं, देखिए एज लिमिट की बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे सेकंड ए पॉइंट पे नाविक जीडी यानी कि यांत्रिक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जीडी एंड यांत्रिक दोनों के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ ये होनी चाहिए, यानी कि एक अगस्त, एक अगस्त two, two thousand nine, sorry, nineteen ninety nine से, यानी कि उन, उन, उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके इकतीस जुलाई 2003 तक के कैंडिडेट बीच में आते हैं। यानी कि आप डी ओ भी यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने ये आप देख सकते हैं इस कैटेगरी के बीच, यानी कि इन दोनों डेट्स के बीच में आते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है भाइयों, अगर आप आगे बात करूँ तो देखिएगा आप डीबी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो डीबी के लिए इतनी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, एक अक्टूबर 1999 से लेकर 30 सितंबर 2003 तक के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है भाइयों, आगे बात करते हैं, देखिए इसमें अच्छी बात बताई गई है कि जो कैंडिडेट एससी और एसटी, एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है कि मतलब आपके लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके लिए तीन साल का, ठीक है भैया, यानी कि ओबीसी के लिए तीन साल का और एससी एसटी के लिए पाँच साल का इसमें रिलैक्सेशन दिया गया है। ठीक है भैया, आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा आपके पोस्ट कितनी रहने वाली है। तो देखिए मैं आप सभी को बताना चाहूँगा तीन सौ अट्ठावन पोस्ट है। टोटल पोस्ट की बात करूँ तो थ्री फाइव एट पोस्ट है इसमें टोटल पोस्ट, सारी पोस्ट, सारी पोस्ट को मिला के मैंने यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट वाइड और कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप यहाँ पे आप खुद भी देख सकते हैं। ठीक है भाइयों, आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा काफ़ी अच्छी खासी पोस्ट है। जनरल ड्यूटी में भी 260 पोस्ट है और आप देख सकते हैं डोमेस्टिक ब्रांच में 50 हैं और आपका मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल में भी अच्छी खासी पोस्ट है, यानी कि मैकेनिकल में इकतीस हैं, इलेक्ट्रिकल में सात पोस्ट हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स में सात पोस्ट हैं। तो आप देख सकते हैं उस हिसाब से। आगे बात कर लेते हैं, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ सिलेक्शन प्रोसेस आप देख सकते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस क्या बताया गया है। यहाँ पे देखा जाएगा कि यानी कि इस फेज से आपको गुजरना होगा, उसके बाद ही आपको देखना है। तो सबसे अच्छी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, इसमें फेज दिए हुए हैं तो आप स्टेज समझ नहीं पा रहे होंगे इसमें स्टेज क्या क्या दे रखी हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले तो देखिएगा स्टेज की बात करूँ तो देखिए आप नाविक डीबी के लिए अगर अप्लाई कर रहे हैं तो देखिए सेक्शन फर्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, जिसमें कि आपके पासिंग मार्क्स की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं यू आर के लिए थर्टी और E W S O B C और एस सी एस टी के लिए ट्वेंटी सेवन। ठीक है भाइयों, आगे बात कर लेते हैं, देखिए आप जी डी के लिए करना चाहते हैं तो section first and second, section second. अब सेक्शन का मतलब क्या है आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको बताना चाहूँगा। पहले देखिएगा मैं आपको coast, coast guard Navik DB के बारे में बता देता हूँ। ठीक है, अब सेक्शन फर्स्ट में आते हैं, देखिएगा आप डीबी के अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे डीबी के लिए बात करूँ तो देखिएगा आप मतलब मिनिमम मार्क्स की बात करें तो देख सकते हैं आप एज डिटेल ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे देख सकते हैं, देखिएगा मिनिमम मार्क्स यानी कि सिक्सटी रखे गए हैं। टाइम की बात करूँ तो इसमें आप देखिएगा पैंतालीस मिनट टाइम मिलने वाला है, जिसमें आपका साठ साठ नंबर का होने वाला है, जिसमें कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो साठ क्वेश्चन होने वाले हैं। ठीक है भाइयों, यानी कि सिक्सटी क्वेश्चन होने वाले हैं और वो भी पैंतालीस मिनट का टाइमिंग मिलने वाला है और सिक्सटी मिनट होने वाले हैं। ठीक है, सॉरी सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स और पैंतालीस मिनट की फोर्टी फाइव मिनट। ठीक है भाइयों, अब देख सकते हैं जिसमें कि आपका पूछा जाएगा मैथ्स पूछा जाएगा, मैथ मैथ्स पूछा जाएगा ट्वेंटी नंबर का, और साइंस पूछा जाएगा टेन नंबर का, और इंग्लिश पूछा जाएगा फिफ्टीन नंबर का, और रीजनिंग पूछी जाएगी टेन नंबर की, और आपका जीके पूछा जाएगा पाँच नंबर का। ठीक है भैया, टोटल इस, इस, इस हिसाब से रहने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे खुद भी देख सकते हैं, यानी कि अगर यानी कि जी डीबी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो डीबी के लिए ये क्वालिफिकेशंस रखी गई है। ठीक है भाइयों, अब देखिए ऊपर चलते हैं। अगर आप जीडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कि जीडी कोस्ट गार्ड जी नाविक जीडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो section first and section second होना जरूरी है, जिसमें कि आप देख सकते हैं। अभी आपको मैं दिखा देता हूँ सेक्शन फर्स्ट में आपको क्या क्या पढ़ना होगा। देखिएगा, आपको पहले तो बताना एग्जामिनेशन के बारे में, तो देखिए एग्जामिनेशन डिटेल जो रहेगी आपकी ये दोनों रहेंगी, जिसमें कि आपका मिनिमम मार्क्स की बात करें तो फिफ्टी, यानी कि इसमें दोनों रहने वाले हैं। आप देख सकते हैं फिजिक्स और मैथ फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स के पूछे जाने वाले हैं, साथ में ये भी पूछा जाएगा, तो आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं, नॉर्मल सा प्रोसेस है, इस सबसे मैंने बता दिया आपको, कुछ हार्ड नहीं, नॉर्मल सा है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। ठीक है भाई, आगे बात कर लेते हैं। देखिएगा जैसे कि इंडियन एयरफोर्स नेवी में होता है उसी हिसाब से सारा, यानी कि डिटेल तो ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, मतलब सिलेबस तो थोड़ा सा चेंज है बस, ज़्यादा नहीं है। ठीक है भाई, आगे बात कर लेते हैं स्टेज सेकंड में आप देख सकते हैं, जिसमें कि आपकी फिजिकल फिटनेस के बारे में बता दूँ आपको। फिजिकल फिटनेस की बात करूँ तो देख सकते हैं आप, यानी कि आपका 1.6 किलोमीटर रनिंग है, यानी कि 1.6 किलोमीटर रनिंग है, जिसमें कि आपका सेवन मिनट्स मिलने वाले हैं, यानी कि सेवन मिनट्स तो टाइमिंग की बहुत चिंता मत करिए, टाइमिंग बहुत मिलने वाला आपको। ठीक है, टेन स्क्वाट्स अप है, यानी कि उठक बैठक है, और टेन पुशअप्स हैं। ठीक है भाई, ये आपको एक ही दिन में होने वाला, सारी यानी कि जो भी प्रक्रिया होगी वो एक ही दिन में हो जाएगी। उसके बाद देखिए आपका डॉक्यूमेंट्स में आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आपको होने वाला है, और देख सकते हैं यहाँ पे आप ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। स्टेज थर्ड में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पास फेल आप देख सकते हैं, ज़्यादा कुछ हार्ड सा नहीं है, मतलब चाहिए। आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा अप्लाई के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि कब से आपके अप्लाई किया जाएगा, तो आप साइबर कैफ़े से अप्लाई करा सकते हैं या खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे आ, ये देखिएगा, आगे बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिएगा आपका चेस्ट की बात करें तो देखिए चेस्ट आपका मिनिमम आपकी बात करूँ तो देखिए हाइट की बात करें, सबसे पहले हाइट के बारे में बात कर लेते हैं तो 150 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, 157 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए मिनिमम, यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पे।
और जो मिजोरम, नागालैंड, आसाम से आते हैं और मेघालय, इन सभी से आते हैं, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, सिक्किम, अंडमान निकोबार, आइसलैंड या इनसे आते हैं, तो उनके लिए टू सेंटीमीटर का यानी कि इसमें वो दिया गया है रिलैक्सेशन, तो आप देख सकते हैं। चेस्ट की बात करूँ तो देखिएगा आपको शुड बी पेस्ट, यानी कि आपको मिनिमम पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड करना, जितना भी आपका चेस्ट है उससे मतलब नहीं आपको फुलाना होगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है भैया। यहाँ पे आप देख सकते हैं। वेट आपका हाइट एंड यानी कि हाइट और वेट के यानी कि आपको उस हिसाब से होना चाहिए, हाइट और एज के हिसाब से, यानी कि हाइट एंड एज के हिसाब से टेन परसेंट प्लस हो सकता है, टेन परसेंट माइनस हो सकता है, ठीक है। सुनने की प्रक्रिया आपको नॉर्मल होनी चाहिए, ये सब तो आपको मैंने पता ही, ज़्यादा सब पता ही होगा। आगे बात करें, देखिएगा मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ खास इन्फॉर्मेशन इसमें ज़्यादा नहीं दी गई है मेरे हिसाब से। आ, आप देख सकते हैं जिसमें कि आपका बहुत अच्छा यानी कि पे स्केल की बात करें तो देखिए पे स्केल भी ठीक ठाक मिलने वाला है, पे एट के हिसाब से मिलेगा इसमें, तो सैंतालीस हज़ार से लेके सैंतालीस हज़ार छः सौ के हिसाब से मिलने वाला है। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी पे अच्छा बहुत अच्छा मिलने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। देखिएगा अब बात कर लेते हैं, देखिए सबसे अच्छी बात आपके बात कर लेते हैं। देखिए सबसे मेन पॉइंट पे आते हैं कि क्या एडमिट कार्ड सभी के आएंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें जो है कि आपकी बार कुछ फीस रखी गई है, अभी आपको मैं दिखाता हूँ। इसमें कुछ फीस रखी गई है, अभी आपको मैं दिखा दूंगा। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, ठीक है भाई, ऑनलाइन ऑनलाइन बेस एग्जाम होने वाला है, जिसमें कि आपको मैं बताना चाहूँगा, मैंने अभी आपको बता दिया सब्जेक्ट किस हिसाब से पढ़ना है, स्टेज में आपको यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब आप डाउनलोड करेंगे वहाँ पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, देखिए ऑनलाइन एग्जाम होगा, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, यानी कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है, ठीक है भाइयों। सबसे अच्छी बात यह है नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और देखिए एक बात बताना चाहूँगा, मैंने यानी कि थंबनेल पे दिया था जिसमें कि मैं आपको बताना चाहूँगा क्या एडमिट कार्ड सभी के आएंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा हंड्रेड परसेंट यानी कि एडमिट कार्ड जो है वो सभी के आएंगे, सभी के आएंगे एडमिट कार्ड, ठीक है भाइयों। ये आप चिंता ना करिएगा, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिएगा। एडमिट कार्ड सभी के आएंगे, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, कुछ इसमें फीस रखी गई है, अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यानी कि आप यानी कि यहाँ पे फीस की बात करो तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ पचास रुपये रखे गए हैं, ठीक है। और जो कैंडिडेट एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है भाई। एस सी एस टी से कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है। तो मैंने अभी आपको बताई दिया सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको मैंने दे दी किस हिसाब से थी क्या था। तो आप देख सकते हैं यानी कि कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है, नॉर्मल सा सिस्टम है, आप इसमें अप्लाई जरूर करिएगा, सभी के एडमिट कार्ड आएंगे, जैसा कि मैंने थंबनेल पे बताया तो एडमिट कार्ड सभी के आएंगे, अप्लाई जरूर करिएगा। बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी को देने वाला था। मेरे हिसाब से मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें कवर कर दी है, यानी कि कोई भी बात नहीं बची होगी जो आपको अगर फिर भी आपकी कोई भी क्वेश्चन रह जाता है, जैसे कि आपके कोई भी समझ में नहीं आ पाता है तो आप पूछ सकते हैं। यानी कि सारी इन्फॉर्मेशन तो वैसे मैंने इसमें ले ली, लेकिन ज़्यादातर बातें तो मैंने ले ली हैं, लेकिन हो सकता है कुछ बात नहीं ली हूँ तो आप मुझे बता दीजिएगा, कमेंट करिएगा, मैं उसको आपको जब कमेंट बॉक्स में जवाब दे दूँगा, ठीक है भाइयों। बस इतना सी इन्फॉर्मेशन आप सभी को देने वाला था। आशा करता हूँ देखिएगा आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप अपनी तैयारी कर दीजिएगा स्टार्ट। और आप सभी से मैं इतना कहना चाहूँगा, अगर आप ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, ताकि मैं आपको जब भी वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को एंड करता हूँ। थैंक यू दोस्तों, हैव ए गुड डे।